निमस्कार दोस्तों मैं रमेश गुपता एक बार फिर अपने चैनल ग्रिन तम रमेश पे आपका स्वागत करता हूँ तो दोस्तों आप स्क्रीन पे जो ये प्लावरिंग देख रहे हैं ये सीडलिंग पे त्यार किया गया नक्टिन का प्लावरिंग है और थर्ड येर में इसकी जो फ्लावरिंग वो आ गई है और ये प्रॉपर ढंक से इसकी पुरूनिंग की गई है और ग्रोथ वैसे इतनी अच्छी नहीं है लेकिन फिर भी प्लांट अपने हैल्दी होने के सिम्टम दे रहा है तो दोस्तों जुरूरी नहीं होता है कि हम हर चीज जो रूट स्टॉक पे ही त्यार करें अगर प्रॉपर नॉलेज पुरूनिंग का ट्रेनिंग का है तो सिडिलिंग पे बहुत अच्छे रिजर्ट्स हाते हैं यह सदियों से होता आया है और हाई प्लांटेशन में भी इसके रिजर्ट्स अच्छे हैं और यह जो है बहमी के ऊपर जो एक जंगली आड़ू होता है यह ग्राफ्ट किया गया प्लांट है और बहुत अच्छी किसम का नेक्ट्रिन का यह प्लांट है तो दोस्तो अगर हम सही तरीके से सही इन्फरमेशन सही नौलेज से करेंगे तो सिडिलिंग भी उतना ही अच्छा होता है जितना के रूट स्टॉक हलाके इनका कंपेरिजन है दोनों के बहुत अलग अलग बैनिफिट्स हैं दोनों अपनी जगा बहुत सुटेवल हैं चाहे वो रूट स्टॉक हो चाहे सिडिलिंग हो के जगा रूट स्टॉक ही बहुत प्रेफर किया जाता है उसके रिजल्ट और ढंके आते हैं और के जगा सिडिलिंग ही प्रेफर किया आता है उसके भी रिजल्ट से बहुत अच्छे आते हैं तो मेरा परपस यह था कि आपको यह दिखाना कि जडिलिंग के अगर हमारे पास रूट स्टॉक नहीं है तो हम सिडिलिंग को क्यों यूज करें हम दोनों को यूज कर सकते हैं और दोनों के मंचा आये रिजल्ट ले सकते हैं यह डिपेंड करता है हमारे जो नॉलेज के ऊपर और जो स्किल बताया जाता है डिफरेंट जगा से जो इन्फरमेशन मिलती है उसके मताबिक तो दोस्तों आपको मेरा यह चोटा सा वीडियो पसंद आया होगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए बैल आइकान का बटन दबाईए और मेरे वीडियो का जाई-जादा शेर किजिए लाइक का बटन भी दबाईए क्योंकि लाइक का बटन दबने से ही YouTube जो है वीडियो को सर्च में डालता है Otherwise वो सर्च में डालता है तो मेरी आप से रिक्वेस्ट है एक बार फिर मैं आपका धन्यवाद करता हूँ मिलते हैं अगले वीडियो पे धन्यवाद